आज हम बचे हुए चावल से कटलेस बनाएंगे। कटलेस तो आप बनाते ही हो, लेकिन मेरे घर पे बच गए थे चावल, तो क्या बनाएं, कुछ ना कुछ नया चाहिए सबको। क्या करें, तो मैंने ऐसा किया कि ये कटलेस बनाई, बहुत अच्छी और टेस्टी बनी। आप भी ज़रूर से एक बार बनाना है। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ Chhaya. वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना है। यहाँ पे एक कप मेरे पास चावल बच गए थे, तो मैंने जीरा राइस बनाया था, वो बच गए थे। उसके बाद इसके अंदर मैं एक कप दही डाल दूँगी। उसके साथ हम अदरक और मिर्ची की पेस्ट डाल देंगे। उसके साथ एक ऑनियन काट के डाल देंगे, थोड़ी सी धनिया मैं डाल दूँगी और एक कप हम सूजी ले लेंगे और एक कप हम बेसन ले लेंगे। और इसके साथ हम इसको चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तो एक स्पून मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिया है। एक स्पून मैं ओरेगानो डालूंगी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। नमक टेस्ट के हिसाब से डाल दूंगी। उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसी माप से आप बनाओगे तो आपकी कटलेस बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनेगी। इसके मेरे घर में तो सबको बहुत अच्छी लगी। अगर आपके घर में अच्छी लगती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के दे सकते हो। मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दी हुई, तो एकदम बढ़िया से इसको मिक्स करना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पर नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और हाँ, मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। ऐसे ही नए वीडियो मैं आपके लिए शेयर करती रहूँगी, तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है, तो आप देख सकते हो कि एकदम बढ़िया से मिक्स कर देते हैं। उसके बाद थोड़ी सी मैं हल्दी डालूँगी। जनरली हम क्या करते हैं, आलू से बनाते हैं, तो आज मैंने बचे हुए चावल से बनाई है कटलेस, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनी है। तो आप भी एक बार ऐसे ही ज़रूर से बनाना। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है इसको, तो देख सकते हो एकदम बढ़िया से ये रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, अगर बच जाते हैं चावल तो आप क्या बनाते हो वो भी मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, ताकि मेरे को भी बनाने के लिए इजी हो जाए। तो मैंने ये बना के रेडी कर दिया है। अभी इसके बाद मैं यहाँ पे हार्ट सेट का एक मोल्ड ले लूँगी। उसके साथ हमने जो बैटर बनाया है उसको अच्छे से इसको प्रेस करते जाएंगे और ऐसे ही हम कटलेस बनाएंगे। अगर इसके आप बॉल की तरह बनाना चाहते हो तो वो भी बना सकते हो, लेकिन कटलेस के शेप में बनाओगे तो बहुत ही अच्छा लुक लगता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है, क्योंकि सबको लगता है ना कि कटलेस बनी है। तो इसीलिए मैंने कटलेस का मोल्ड की भी से ये बनाया है और बहुत ही टेस्टी बना है। एकदम बढ़िया से इसका क्रंची टेस्ट आता है, क्योंकि सूजी भी डाला है, चावल भी है, तो एकदम क्रंची टेस्ट आएगा और अंदर से सॉफ्ट रहेगा। तो मैंने सारा अच्छे से इसको बना के रेडी कर दिया है। उसके बाद मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। उसको हम थोड़ा सा फास्ट गैस पे ही पहले डालेंगे, उसके बाद हम मीडियम फ्लेम कर देंगे और इसको अच्छे से हम पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, एकदम सिंपल तरीका है और अगर आपको सेलो फ्राई करना है तो भी कर सकते हो, लेकिन मैंने फ्राई कर दिया है। इसको थोड़ी देर के बाद हम पलटा देंगे।